आज हम जो चीज़ डिस्कस करने जा रहे हैं Mimes & Analogue Games में वो ये है कि जब हम Mimes क्लासरूम में बच्चों के लिए आ, उसकी एक्टिविटीज़ बनाते हैं तो हमारे पास कोई गाइडलाइंस मौजूद हैं या नहीं हैं। राइम्सबर्ग ने 1996 के अंदर कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग गाइडलाइन बताई हैं जिसके थ्रू हम ये जो Mime है इसको बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी के तौर पर क्लासरूम में करवा सकते हैं। तीन स्टेप है और हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि हमने क्या करवाना है। पहला स्टेप आता है इंट्रोड्यूसिंग Mime. टीचर क्या करें, Mime को क्लास में डिस्कस करें कि Mimes क्या होते हैं और ये कौन सी फॉर्म ऑफ ड्रामा है, how they are unique and different than the other forms of drama. इसमें कोई वर्ड्स नहीं है, कोई साउंड नहीं है और इसमें जो आप एक्शन से करके दिखा रहे हैं फेशियल एक्सप्रेशन से, मोस्ट ऑफ द टाइम वो एक फिक्टिशियस कैरेक्टर हैं, एक्शन बेस्ड कैरेक्टर हैं। बेस्ट तरीका क्या है, टीचर खुद करके दिखाए। तो टीचर बता सकती है कि I am a mother और मैंने अपने बच्चे को अपने हाथ में होल्ड अप किया हुआ है, बच्चा शोर मचा रहा है तो क्या टीचर घबरा रही है या उसे मोहब्बत की निगाह से देख रही है या गुस्से की निगाह से देख रही है। तो एक्सप्रेशन जो है वो टीचर दिखा सकती है। आप फिर उसको सुला के वो कर्डल में कैसे लिटाती है या उसे खाना कैसे खिलाती है, तो वो एक्शन से और रिएक्शन से अपने चेहरे के एक्सप्रेशन से ये बाकायदा करके दिखा सकती है। ये हमारा पहला इंट्रोडक्टरी स्टेप है। अगला स्टेप इस इंट्रोडक्शन के अंदर ये आता है कि स्टूडेंट को ये कहा जाए कि आप अपनी चेयर्स को पीछे लगाएं और एक स्टेज क्लास में बनाएं इस तरीके से कि आप सामने आके परफॉर्म कर सकें। और टीचर इनकरेज करे तमाम स्टूडेंट्स को कि वो पैंटोमाइम्स के लिए आगे आए, आके कुछ ना कुछ थीम्स लेकर आएँ और परफॉर्म करें। स्टूडेंट जो है आ, इस गेम के अंदर कोई भी थीम जो है वो खुद से चूज़ कर सकते हैं, आ, जो उन्हें पसंद है, जो उन्हें एक्शन पसंद है या जिसमें वो कंफर्टेबल हैं। आ, जब भी इंस्ट्रक्टर जो है आ, वो बच्चों की मूवमेंट देख सकती है, उनको गाइड कर सकती है कि आप इसको और मज़ीद एक्सप्रेसिव तरीके से किस तरीके से कर सकते हैं। आ, अगर आपके क्लास में यंग बच्चे हैं और उनमें से कुछ बच्चे शाय हैं जो कि अपने लिए Mime की कोई आ, ऐसा एक्शन ओरिएंटेड सिनेरियो नहीं चूज़ कर पा रहे, आप उनकी मदद कर सकते हैं कि आप चाय पी रहे हैं या स्कूल आ, से जा रहे हैं या होमवर्क कर रहे हैं या किताब पढ़ रहे हैं। There are variety of themes जिसमें बच्चे कंफर्टेबल भी हो सकते हैं, फेमिलियर भी होते हैं और वो उसे कर सकते हैं। आप बच्चे जो हैं वो स्टूडेंट को इनवाइट करें कि आप आगे आएँ और आगे आके अपना टास्क जो है उसको कंप्लीट करें और परफॉर्मेंस की प्रैक्टिस करें एक दूसरे के सामने। This all part of the introduction. Classroom में uh, बच्चे जो हैं एक दूसरे को ना सिर्फ हेल्प आउट करते हैं uh, बल्कि ये देखते हैं कि जो मिमिक हो रही है, uh, जो मिमिक्री करने जा रहे हैं उसमें कितनी डिटेलिंग जो है उन्हें ऐड ऑन करनी है। जैसे जैसे बच्चे प्रैक्टिस कर सकते हैं, Mime एक मिनट से या तीस सेकंड से बढ़ के आ, तीन मिनट का भी हो सकता है और वो बढ़ता चला जा सकता है। इस पर डिस्कशंस हो सकती हैं बच्चों के साथ।
क्या चीज़ें हैं जो बच्चे करेक्टर्स आप उन्हें देख सकते हैं या वो कर सकते हैं या बच्चे प्रिटेंड कर सकते हैं कि वो क्या है। मिसाल के तौर पे Mime में बच्चे करके दिखा रहे हैं कि वो कैसे ड्रेसअप होते हैं, आ, या कैसे वो गाड़ी में बैठते हैं और गाड़ी को चलाते हैं और दाएं और बाएं देखते हैं, आ, या वो किसी फूल को सूंघ रहे हैं या खुशबूदार चीज़ को सूंघ के खुश हो रहे हैं या वो खुशबू उनको इरिटेट कर रही है, वो अपने फेशियल एक्सप्रेशन से बता सकते हैं। कैसे वो पतंग उड़ा रहे हैं वो प्रिटेंड कर सकते हैं अपने जेस्चर से, अपने फिज़िकल एक्शन से। आ, किस तरीके से वो साइकिल चला रहे हैं या चाय पी रहे हैं या वो किताब पढ़ रहे हैं। There are variety of themes जो आप बच्चों से करवा सकती हैं, जो उनके मर्ज़ी के भी हो सकते हैं और आपके सजेस्टिव भी हो सकते हैं, जिसे पहली इंट्रोडक्टरी क्लास में आप और बच्चे प्रैक्टिस कर सकते हैं, ग्रुप बना सकते हैं और उनको करके देख सकते हैं और आप उन्हें गाइड कर सकती हैं how to improve these small mimes into a very very expressive and interesting mime act.